प्रफि में हमारा फोर चेप्टर वाईयू चल रहा है वाईयू में हमने वाईयू मंडल का संगठन जिसमें कौन-कौन सी यह से पाई जाती हैं वायू मंडल की संरचना जिसमें पांच पढ़ते हैं शोब मंडल, समताप मंडल, मद्य मंडल, वाय मंडल और बहर मंडल का दिन कर लिया था इसके बाद हमने मौसम और जलवायू का दिन किया था तापमान, आतपन का दिन हमारे दोरा कल तक कर लिया गया था आज की इस वीडियो में हमारे द्वरा वायू दाब का दिन किया जाएगा वायू का दाब वायू जो हमें चारों और से गेरे हुए है वो प्रत्वी की सत्य पर एक प्रेशर बनाती है दवाब बनाती है उसे ही वायू का दाब कहते है जब भी वायू गरम हो जाती है तो वो पर उठने लगती है क्योंकि हलकी हो जाती है और जब भी वायू में नमी पाई जाती है तो वायू कैसी होती है भारी हो जाती है और वो हमेशा निम्न वायू दाग ये प्रत्यूजी सतय के पास अधिक निकट रहती है यहां पर हमारे दौरा जो अध्यान किया जा रहा है उससे पहले वायूदाप को पढ़ने से पहले बच्चों हमारे दौरा यहां पर कुछ जानकारी दे रखिए क्या आप जानते हैं पहले अपन उसका अध्यान करेंगे तापमान को मापने की मानक एकाई डिग्री सेल्सियस होती है इसका विश्कार एंडर सेल्सियस ने किया था शेल्सियस पहमाने पर जल जीरो डिग्री सेल्सियस पर जम जाता है और सो डिग्री सेल्सियस पर उबलने लगता है यह आपके जानकारी के लिए है कि तापमान को श फॉरे नाइट में भी मापा जाता है यहां पर हमारे दौरा एक और बात बताई गई है जो वायूदाप से इस रिलेटेव है आपके लिए क्या आप जानते हैं कि चांद पर वायू नहीं होती है अधिव वहां पर वायूदाप भी नहीं पाये जाता है अंतरेक्ष यात्री जब चांद पर जाते हैं तो विशेष रूप से सुरक्षथ हावाक से भरी एक अंतरेक्ष पोशाक पहनते हैं यदि वह इस पोशाक को नहीं पहने तो अंतरेक्ष यात्रियों के शरीर द्वरा विप्रीत बल लगने के कारण उनकी रख्त शिराएं होता है क्योंकि चांद पर गायून नहीं पाई जाती है एक और पशिम से आने वाली पवण को पश्यम पवन कहते हैं तो दूसरे शब्दों में हम कहें पच्छुआ पावने कहा जाता है ठीक है यह हमारे पेज नमबर चौरोइस पर दिये हुए है बच्चों, यहाँ पर हमारे दोरा आज वायूदाप से अद्धिन किया जाएगा वायूदाप के अंतरगात हमारे द्वारा जो अध्यन किया जा रहा है वच्छा उसी से ही अपन अपना चेप्टर स्टार्ट करेंगे ठीक है